तमाम आधार काड़ धार को और भामाशा काड़ की मुख्याओं को प्रड़ां ये मेरा सुभाग दिये कि मैं आपको देख रहा हूँ और आप लोगों का भी परम सुभाग दिये कि इस वक्ता आप इस देश के सबसे खूबसूरत, स्मार्ट, हैंसम, डेजिंग, सिजलिंग, चार्मिंग, डाइनमाइक, अमेजिंग, मैंड ब्लोईंग, ओसम, आउट इस्टेंडिंग, क्लुटेस्ट कमी को देख रहा हूँ आप इसमें इतना हें हें करने की जुरत नहीं है, मोधी का देश है, माल के सभी हो, विग्यपन सोलिट करना पड़ता है मेरी लंबाई को देकर पहुत सारी बातें की गई ये छे फुट डाई इंच की आलिशान, हिलती दूलती हमारक, लुगे साड़े तीम फुट की और दोनों जब साथ खड़े होते हैं तो यू लगता है जैसे कुतुब मिनार के बगल में डाई दिन का छोपड़ा और खली की बाजू में ब्लियां का छोपड़ा एक बार अमिताब बच्चल से किसी ने पूछ लिया, अमित जी आप तो इतने लंबे और जैयो जी इतनी छोटी की बच्ची लगती है अमिताब आपने का रहे पगले इसमें टेंशन की तो कोई बात नहीं है क्योंकि मुसीबत जितनी छोटी हो तो तरही अच्छी लगती है शुरू करने की कोशिस करता हूँ लंबे छोटे मोटे काले गोरे खड़े बेठे लेटे जो बिश्रोता है सारे के सारों को प्रणाम है मियाओ की बीवियों को बीवियों के मियाओ को जोडी वाले सारे जोडी दारों को प्रणाम है जिनकी जोडिया अभी घोडिया नचड़ पाई उन कुवारियों वकुवारों को प्रणाम है और जोडिया बनाने की फिराख में जो डोल रहे एसे देवदासों और पारों को प्रणाम है माता है बेने बेट लिए बहुत अच्छा लग रहा है माताओ बेनों को प्रणाम करता हूँ अच्छा माताओ बेनों को प्रणाम करूँ तो सास बोव ने क्या बिगड़ा संसार का सबसे विचित्र चेप्टर सास बोव का उनके बीच में छोटी सी बात उसमें से बारीक सी बात निकल करा है ठाहा का बढ़ा करके मुस्तक लोटाना सास बो के बीच में एक समभा एक दिन सास बोली वहुसे करम जली मेरी बुढ़ी काया तुझे देख देख रोती रे शादी के आख सालों के बाद मैं उलाद भी है पोता मांगती रही मैं तुझे जनी पोती रे तिल मिला कर वहु बोली बाई रहने दो बेटा ही रे साल लगे तो बेटिया भी मोती रे आपके बेटे के भरो से ही बेटी रहती तो इकलोती जो ये पोती है वो भी न होती रे ये ये आप नीटी सुना दरी है क्या आप नहीं ये ये मैंने फिजल बोल से पाथेल लिया मैं तो पंडित हूं मेरा पुरा नाम है पंडित लोकेश मागा लिये पंडित आपको प्रणाम करता चाब पंडितों में तो मस्ती भरी बड़ी है हमारे तोस्सने मुपनाम तक में मस्ती भरी पड़ी है एक बार पंडितों का एक संवेलन वरत असर आपर कापी सारे पंडित इख़ते हुए थे उसमें एक दूबे जी भी थे दूबे जी को सब रोज परेशान करते थे एक परेशान करने के लिए दूबे तू बता तू द मारीता जी एक ही है माता जी दोनों मिलाकर हुए दो इसलिए में दूबे ये सुनते ही त्रिवेजी का दिमाग ख़़ा चोबे का हाथ पकड़ा और पंचोली के साथ निकल लिया अब जब वो जाने लगे तो सामने से एक सर्जेन हो रहा रहत है बड़ी दी चुटिया और दोती परेंके उन्हों कहा क्यों भई सभा समाग्त हो गई क्या सभा तो समाग्त में हुई वो अंदर दूबे बदमाशी कर रहे है उससे पूछा तो दूबे कैसे ओके एक पिता मता जी दोनों मिलाकर हुए तो इसलिए में तुबे हम लोग क्या कहें यह सुनते ही जो सामने से आ रहा था उसकी धोती खुल गई चपल छुट गई भाग नहीं क्योंकि वो थे मिश्ट जी एक बार जोड़ ताले बजाकर मंदीजिए और इसके बाद मैं कहीं भी मांगो आपको जाओ बजह नहीं हो बजहें लेकिन मुझे सुनने के सिर्फ एक शर्त है जहां तक मेरी नज़र जाए आपके चेरे पर मुसकान नज़र आए हसी नज़र आए क्योंकि मेरा तो जन्म ह इसकी मनुसियत के खिलाब लड़ने कले होँए क्योंकि ना तो मैने मनूस होकर कुछ लिखा है ना मनूसों को सुनाता है क्रेम द्यार के मुधलिक बहुत सारी बाते हुई और यह किरे थे मुझूर गे मुझूर को भी बहुत सारी बात लिए ये मुझे लोग भी मस्ती करके बता रहे हैं कि कौन कहता है कि गुड़ापे में इश्क का सिलसिला नहीं होता आम भी तब तक रसीला नहीं होता जब तक की हो पिल पिला नहीं होता और कांती सर आपको देखकर लगता है कि आपकी उम्र की आपकी उम्र की तमाम इमारते बेशक खंडर में तब्दिल हो लेकिन आप फेरी टेस नजरारेव आपको प्रणाव जाए लोकेश भाई पंगा मतलो अलवर के बड़े बुरों से यह अभी सुपारी फोर देते हैं चिक्रे मश्कुनों से बिल्कुन तो यह समर्थान में खड़ाओ और नोजवानों के अच्छा मैं नोजवानों के बात करना हो अलंकी मैं खुद नोजवान जी रहा यह जो आप देख रहे हो ना बड़ी मुश्किल से बचा के रखा हुआ मेरा काला धन है और काले धन से याद आते स्वामी राम देव आप लोग बले उनों गुरु मानते होंगे तो संपूर्ण सिष्टी मुन का सबसे धूरु रोधी कट्टर दुश्मन दुश्मनी सावि अचला धन होई वी बड़ी बड़ी कहिसी कानाम काली जैसा नाम की गयाय मेरा थन है बड़ी सम्झ को कि एख रत्ती साल आप कि भी। हिंडी संध की बात समझ करें, एक बार की दुश्मनी टाल सकता ता पर कट्ट दुश्मनी तु थो ता भूजरो अगली बात काई। बात सबजनलाए तो यहां से मारतक जोड़ा ठाकर उखाना बाबा जीन जैसे अविवाठ के माम कट्टो दुश्मन बाबा जीन का काला धनवापिस करो काला धनवापिस करो और इसको सारोजनिक करो अब बाबाओं पे चक्कर दो खुदबंगा हो जयाओ। मुधी और बादाओं जी में बूद कुछरा गया हो लेकेश भाही जया तो नाराइंग सहाई के दिया आसराम जी को कूछ भी के दोच लेगा कोई अपकिणी लगी नराय साइ को कुछ नी कहे न लेकित वी है है भारती सर्सकति का पोशाख है थो संस्कति क्या यह केती है पीता के काम में अठ बठाव और बहूं के मामिल hilarious नोजवानों का मामला बड़ा मिचित्रा भी हर साल 14 वर्वनी को नोजवानों का रट्पियंत रट्पी परवातावे मेरी इपड़ी विश्विख्याथ होगी मंजसे भी कुवर होगी आका दी एक लड़के ने उस दिन एक लड़की से कहा चेड़ने के लिए कहा आजा मेरे दिल में बस जा लड़की ने का सेंड़ी लुथा रुख्या अब मेरे जैसे आदमी हो तो मांसे एक दो तीन लोगो ग्यारा हो जाए पर आप उस लड़के का होस्ता गेखना पट्टे की काली-क जवाब दिया और उस मंपर मंसर को भी सुपर सिक्सर में बदल दिया हो तो प्यार मांगता हूं लड़के ने कहा आजा मेरे दिल में बस जा लड़की ने का सेंड़ी लुथा पूरी टाइप छोरा छोरी से यूँ बोला कहा जा रही हो इतना सुनती जाओ जी खाली-खाली वीरानसा सुना सुना दिल मेरा जाने मन एक बार यहाँ चली आओ जी तिल मिला करके वो छोरी तब बोल पड़ी सेंडिल उतार दू क्या अब फर्माओ जी छोरा बोल अपगली ये दिल है मंदीर नहीं डरो मत सेंडिल सबेद चली आओ जी आज से तो नजर में फसा पड़ा है चारो तरफ फसा पड़ा है कई लोगों को बहुत आनन देना मेरा एक जोस्त है कल्दू जेसा नाम वेसा गुण इतना काला इतना काला की धंग से देपो तो भी उसके नेन नक्ष धंग से नजर ही नहीं है एक आएक सामने आ जाए तो जिसे ताजा ताजा डामर की सड़क उठके खड़ी हो गई हो अम आवस की रात को पेदा हुआ जिस वक्त पेदा हुआ उस वक्त शेहर में मिजली की कटों ती अलग से थी अंदरा मिन तक तो दाई-मा को भी संपट्णी बंदा की लड़का हुआ कै लड़की वो तो भला ह को इस पश्च तक्नीक का कि बता चला लड़ा हुआ लड़ा अच्छा लड़ा से व्यादा है माता और बेनों को परना लड़ा बहुत प्यारा लगता है वो चाहती से जमाने में किसी की बुरी निजर नहीं लगे इसने गोरे-गोरे गलों पे काला काला टी का लगा थी उस पर शाम उसे अपने बाड़ा पे बिठा कर चाहे नासता वदां पिस्ता खोए पापड़ा सब खिलाब है वो द्रवित होगिया और दूद्वाले भाईयादी से बोले भाईयादी संसाल में सबसे जदा माना होता कि पुझारी आप हो इंसानियत के रक्षक आप हो दूद् काले कलुदे आग्मी की शादी होगी है जक्का स्क्यू नाइट जैसी बिल्कुल गोरी लड़की के साथ अब इसमें असने की जवरती है क्योंकि आप यहां से वहां तक जाओ आपको पचास उदर मिल जाएंगे मैंने भी जिल्दिकी में ऐसे ऐसे सुनरी सुनरी निपा प अब तेरी जिन्दगी कैसी चल रही है उसके का खाट चल रही है एक चंदो सुना था हूं उसके अपनी जिन्दगी के बारें किया था पाचर भी दुखी बीबी मेरी को ही नूर में सड़ा हुआ खजूर लंगूर सा लगू में वो नूर टपकाती है और जहां जहां जाए लेला वहां लग जाए मेला देख देख ककडी सी काया सुखी जाती है वस्त्र वो सुखाने जाए लोग छटो पे आ जाए आसपडोस की खीड की एखुल लोग कहें देखो भाई अंधे ने बटे रपाई चका चक चूरू में के संग सुखी बाटी है चका चक चूरू आईए एक गीत सुना काओ गीत की प्रिप्ट भूने सिर्फ इतली सी आदमी अपनी जिन्दगी में सब कुछ भूल जाए एक चीज वो ता उम्र नहीं भूल पाता और वो होता है उसका पहला प्यार जित्ते भी नोजवान हैं वो तो करी रहे और जित्ते भी बुज़ूगे वो रिवर्स गीर डाल के देखे उम्र के किन किन पड़ाओ पर इस एसास से आप बुज़रे लेकिन लोकेश महाकली अलवर की स्पावन घरा पर खड़े होकर शान के साथ एलान करना चाहते हैं हम आपसे चार गदम आगे हैं क्योंकि आपने 17-18 की उम्र में संपटाने के बाद प्यार किया कौन सा तीर माल लिया हूँ तो प्रकरिया थी अपने इतनी बड़ी रिस्क के 13-14 साल की बुर में उठा ली दरसल पाँची छकी पड़ता था एक छोड़ी मेरी क्लास में पड़ती थी हम दोनों के नजरे मिली मुझे लगा प्यार हो गया लेकिन वो कुछ और था और उसका प्रेणाम भी कुछ और निकला मैं गीत शुलू करूँ उससे लेकिन वो इक बार आपको बटाओ कि आप उसी मस्किक साथ गीत सुनना चाहते है पहली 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 वो बहार याद है मुझे को अब भी बच्पन का प्यार याद है एप पहली पहली सुन्दर सी एक लड़की तेरा चौदा साल की थी गोरी थी उसकी काया सूरत कमाल की थी घनेरी जुल्पो वाली दो चुटिया करके आती कजरारी काली अखिया मन को मेरे लुभाती हर रोज मेरी आखे उसकी आखों से लड़ती थी क्योंकि नसीव उसे वो मेरी क्लास में पढ़ती थी तीरे नजर का बार दिल के पार हो गया देखने ही देखने में प्यार हो गया कैसे चड़ा था इश्क का बुखार याद है नजदीक उसके जाने में मैं जान जोकता था सबसे जगडबगल में उसकी सीट रोकता था बिन मांगे मदद उसकी मनुहार से करता था वो कोई काम कहती बड़े प्यार से करता था बागों से उसके लिए मैं पकड़ के लाता तिदली बेरी के पके बेर और खटी खटी इमली एक रोज इमली तोड़ने में पेर पर चढ़ा फिसलने हा जो पेर तो दड़ा मुसे पड़ा महिनो रहा था क्यांगो से वेकार याद है पर मुझे को अब भी बच्पन का प्यार याद है दिवानगी का आलम उफानी हो चला था जुबा पे गूंजते थे हर वक्त तराने बंद हो के बाथ रूम में घंटो गए गाने यू इश्क के सागर में लगाए मैंने गोते सूड़क उसी की नजर आई जागते सोते पर प्यार के इस खेल में ये खेल हो गया वो अगली कक्षा में गई में फेल हो गया घर जाके पापा से पड़ी वो मार रिया लगे रो मुना भाई क्यों क्योंकि फटाक से राजी हो जाए अरे वो कन्या ही कौन हुई है दुनिया की हर ट्यूब लाइट लपक जपक कर गई तो ओन हुई है लगे रो में भी लगा रा वो जटका जो उरका था लेकिन में सह गया इसकूज में ही तो है वो ये सोच रह गया पीछे पड़ा मैं उसके कोशिश हजार की हिम्मत न जुटा सका पर कभी इज़ार की एक रोज वो इसकूज में आई नहीं नजर पता किया जो मैंने तो पता चली खबर बेड़ी का उसके हो गया ताद लाग कही सुनते ही दिल के तुकड़े हुए वही के वही उस रोज में रोया था जार जार रिया तो नहीं देसी शकल में पताओ कि इन हास्रस का है इसको छोटा सा संदेश है यदि आप किसी से प्यार करते हो तो थोड़ी सी डेरिंग करो और तीन शब्द बोर दो प्रंग वाकि आई लव यू हट सर्थ के हो गर मुस्ताहिए तो नोचा थपड़ माल लेगी बाल बाल बिखे लेगी गलत के भी नहीं बनी लेगी जो मेरे साथ बनी समय गुजरता गया वो भी जवान घट भी भाई मेरे भी जवान एक रोज मुझे मिली और किस प्रकार से मेरे ये थी की तीसी करके बारा बज़े सुनना हुआना समय गया गुजरता समय गया गुजरता समय गया गुजरता जवानी आ गई बरसों के बाद याद वो कहानी आ गई एक दिन दिखी फिर वो मुझे सड़के मोड़ पर मैं उससे मिलने को गया जल्दी से दोड़ कर इठला के तब वो बोली अपने सजीले साइयां से एक अटेक तो भी लग गया उसकी शादी हो गई दो और गी न ताओ इटला के तब वो बोली अपने सजीले से यहां से मिलवाती हूँ मैं आज अपने मुह बोले भाईया से उस रोज दिल के अर्मा स्मों में बह गए जब प्रेमी का के बच्चे मुझको मामा कह गए